दिल्ली से सटे गुरुग्राम के सोहना रोड पर गाड़ी में जलकर राख हुए डॉक्टर का शव मिलने से हड़काम पच गया शव की पहचान घाम डोज गाओं के रहने वाले 40 वर्ष कवरपाल के तौर पर हुई गाओं के सरपंच सुबह जब इस रोड से जा रहे थे तो उन्हें बीच सड़क एक कार को देखा जिसमें एक शवर ड्राइविंग सीट पर पड़ा था इस मामले में अब पुलिस ने गा गाड़ी घाम डोज मोड़ पर आग लग रही है जो मैंने जाकर वहां देखा तो गाड़ी तरह जली हुई थी वह उसमें एक पूरी तरह से जली हुई आदमी की बोड़ी थी जिसको मौके पर पता किया उसके गाड़ी के नंबर से पता कराया तो गाड़ी घाम डोज के कम परेंट्स आयमोकर जो बॉड़ी को जली होई बॉड़ी को कोस्पार्टम के लिए होस्पिटल में रखवाया गया और वह कारवाई उनके पेरेंट्स का नुशार जो भी नहीं होई कर रहे हैं अभी हमें ने तो कारवाई वही में तरह कारवाई की है यदि कोई कुलू आगय कोई को समर्टम के रिपोर्ट के बाद को उसमें को समार्टम के मताबर जो आएगी उसी करिका दो मंगलवार देर शाम डॉक्टर कमरपाल किसी गर्भवती के इलाज के लिए अस्पताल में गय थे लेकिन राध भर वापिस नहीं लोटे तो परीजनों की चिंता और बढ़ में रहने वाले कवरपाल सोहना अलवर मार्ग में इस जगां पहुंच के वहीं पुलिस ने शाप को कबजे में ले डियाने के लिए फॉरेंसिक लेव में प्यज़ दिया है कि यह वेट से प्लेट में रहते थे किर्शना में वहां से दस वज़े ऑस्पटल आये थे उसके बाद यह कोई पेशन्ट था डिलिवरी पेशन्ट वाले बोलरों को देखने के लिए गये थे उसके बाद एक डेड़ वज़े फेर ऑस्पिटल आये हैं पिरोन ने इंजेक् कियों वह सायड वाली खड़की खुली वही थी तो उसमें को यह हो गा जो कि उससे निकला है निये भी निकल सते थे उससे डलाइय वाली खड़की नहीं खुली का यह वगार लिए उसर बिचना फ्रॉम्ट अब लिए पुर्ती ने ने रिपोर्ट आईगी। गाड़ी में बुरी तरह से जलाशव, हत्या है या हाथसा इसका खुला सतो शुरुआती तफ्तीश में हो नहीं पाया इस बीच इम्रितक के परिजनों ने डॉक्टर कमरपाल को साजिश के तहत मारने का आरोप लगाया है इस बारे में परिवारवालों ने पुलिस को शिकायत भी दी है